अगर हम कहें कि किसे फिल्म में बैड्रूम सीन आने वाला है तो रियक्शन क्या होगा कि अगर आप फैमली के साथ होंगे तो टीवी बंद कर देंगे बच्चों की साथ होंगे तो बच्चों को कमरे में भेज़ देंगे या फिर चैनल चेंज कर देंगे लेकिन आज हम आपक का नाम रखा गया था लेकिन इस सीन में कुछ भी नहीं था खाला कि एक्तर जो है सोनाली कुलकरणी वो बहुत जादा डर गई थी बहुत जादा नर्वस हो गई थी बेट्रूम सीन का नाम सुनने के साथ ही ये किस्सा है फिल्मिशन कश्मीर का इस फिल्म में सोनाली कुलकर्णी और संजेद जो है उनका एक सीन फिल्म आया जाना था अब सोनाली कुलकर्णी जो है वो ड्रेसिंग रूम में जाके तयार होती है गाउन पहनती है और उसके बाद वो जैसे ही गाउन पहन के बाहर निकलती है उनकी हेर ड्रेसर अचानक से उनसे पूछ लेती है वैक्सिन कराया क्या इसके बाद सोनाली कुलकर्णी के जहन में बड़ी सारी चीज़े चलने लग जाती है और उन्हें बताया जाता है कि अब जो अगला सीन शूट होने वाला है वो सीन बेडरूम सीन है ऐसे में सोनाली कुलकर्णी के मन में जो है कई सा पाल दोडने लग जाते हैं और वह नर् deleting उनको जब शूटिंग के इस्थान पर पहूंचाए जाता है जगह पर तो वहां पर भी वह बहुत नर्वस होती हैं कभी वह सीन से पहले उठती हैं कभी बेठती हैं कभी उनके होंट कापने लग जाते हैं उनके हाद जो है वो थर्राने लग जाते हैं ऐसे मैं संजदत जो हैं वो सोना ले कुल करने को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं कि देख इस सीन में तो पपी भी नहीं है किस भी नहीं है मैं पहले से ही खुद नर्वस हूँ और उपर से तू भी नर्वस है अगर हम दोनों ही नर्वस रहे तो ये सीन शूट नहीं हो पाएगा और इस सीन में बहुत सिंपल सी चीज थी इस सीन में दोनों अपने बेटे के बारे में बात करते हैं संजदत खुशो के सोनाली कुल करनी जो कि इस फल में उनकी पत्नी की भूमिका में होती है उससे कहता है कि आज मुझे मेरे बेटे ने अब्बा कहा तो सोनाली कुल करनी कहती है कि वो मुझे पहले से यह अम्मी बोल रहा था और इस नोग जूप के बीच जो है संजदत सोनाली कुल करनी को गले लगाते हैं और यह सीन कट हो जाना था लेकिन इस सीन को जोकि बैडरूम सीन का नाम दिया गया था तो उससे पहले ही सोनाली कुल करनी बहुत जादा नर्वस हो गई थी जसे आप सब बताईएगा जरूर की किस किस ने मिशन कश्मीर का उन देखिए कमेंट करके बता दूचेगा